पूरे पाठ में यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं, मजदूरों की जो दुर्दशा है उसका चित्रण जो है इस पाठ में किया गया है। तो देखिए मजदूरों के साथ किए जा रहे भेदभाव को बेनकाब किया है लेखक ने यहाँ पर। संकल्पबद्ध कुंजन की बेटी लक्ष्मी के संघर्षमय जीवन का चित्र खींचा है। तो ऐसे में जो गोपाल नंबूदरी जो है वही जो है उसे दो जोड़े यूनिफॉर्म जो है पोशाक जो है वह दिलाते हैं। नमस्कार, मैं हूँ Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college, Mysore. आज हम MYSORE UNIVERSITY के सेकेंड Semester BCOM की HINDI पाठ्यक्रम से जो गद्य प्रतिभा है उसमें से जो पहले तीन पार्ट जो है उनके बारे में जो है पुनरावर्तन करेंगे आज। मतलब ये जो है आप लोगों के लिए एक REVISION क्लास है, इसमें पहले तीन पार्ट के बारे में जो है अभी जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए आज जो है हम जो आपके लिए पहले तीन पार्ट है, MAZDOOR KHATHA, माँ मुझे भी स्कूल जाना है और सबके दद्दा जो है उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। प्रस्तुत तीनों पाठों के बारे में जो है पर विस्तार पूर्वक हमने इसके जो कॉन्सेप्ट क्लास है उसमें देखा था। तो ये जो REVISION क्लास है इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर संक्षिप्त रूप में पाठों का सार यहाँ पर जानेंगे और उसके साथ साथ इन पाठों से किस तरह यहाँ पर आपको परीक्षा में जो है प्रश्न पूछ सकते हैं इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए पहले यहाँ पर MAZDOOR KHATHA पाठ जो है, पहला पाठ जो है MAZDOOR KHATHA, उसके बारे में यहाँ पर हम जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए यहाँ पर एक अवधारणा नक्शा है, मतलब पाठ के बारे में जो है यहाँ पर हम संक्षिप्त रूप में जो है पर जानते जाएँगे। देखिए पहला जो पाठ है वह है आप लोगों के लिए MAZDOOR KHATHA और उसके बाद उसके जो लेखक है वह है जयप्रकाश कर्दम जी। MAZDOOR KHATHA जो है यह एक कहानी है और इसके लेखक है यहाँ पर जयप्रकाश कर्दम जी। ये बात जो है आप अच्छे से याद में रखिएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर इन्होंने क्या किया है, मजदूरों की दुर्दशा का चित्रण जो है प्रस्तुत पाठ में उन्होंने किया है। पूरे पाठ में यहाँ पर हम दे, क्या देख सकते हैं, मजदूरों की जो दुर्दशा है उसका चित्रण जो है इस पाठ में किया गया है। प्रस्तुत कहानी में जो रामलाल नामक पात्र है उस पात्र के जरिए यहाँ पर किस तरह मजदूरों पर जो है खुलेआम शोषण होता है, वह भी बैंक में, एक राष्ट्रीयकृत बैंक में भी जो है पर खुलेआम किस तरह मजदूरों पर शोषण जो है उनके साथ भेदभाव जो है किया जाता है, वह हम यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए कहानी का जो सार है उसे जानने से पहले उनके पात्रों को जानना बहुत ही जरूरी है। तो यहाँ का जो प्रमुख पात्र है वह है रामलाल। हम इस कहानी का कथानायक ही यहाँ पर रामलाल को कह सकते हैं, प्रमुख पात्र। और एक पात्र जो है यहाँ पर हम कैश बाबू को देख सकते हैं। फिर उसके बाद और एक पात्र जो है पर फैक्ट्री मालिक, फिर उसके साथ शाखा प्रबंधक, फैक्ट्री मालिक और शाखा प्रबंधक। तो ये चार प्रमुख पात्र जो है यहाँ पर हम इस कहानी के अंतर्गत देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लेखक ने क्या किया है, प्रस्तुत पाठ में मजदूरों के प्रति जो भेदभाव होता है उसका जो चित्रण यहाँ पर किया है, उनकी जो दुर्दशा का चित्रण यहाँ पर किया है। देखिए, पाठ के प्रारंभ में हम देख सकते हैं कि जो रामलाल है वह बहुत ही परेशान रहता है, क्योंकि उसका जो बेटा है वह गांव में बीमार है, उसके इलाज के लिए यहाँ पर पैसों की सख्त जरूरत है। अभी जो है रामलाल के पास भी पैसा नहीं है, वो रात भर सोचता है कि अभी पैसा जो है वहाँ कैसे पैसों का इंतजाम जो है वहाँ करे करके। पहले तो सोचता है, किसी के पास पूछता है, फिर भी जो है पर किसी के पास तो यहाँ पर पैसे नहीं है। फिर बाद में उसे एक बात याद आती है कि वह जो है यहाँ पर हर महीने सौ रुपए की जो आरडी यहाँ पर भरता आ रहा था, तो उसे ही जो है यहाँ पर वहां से ही पैसे निकाल लेगा करके। फिर सुबह होती है तो वह क्या करता है, जल्दी ही फैक्ट्री जो है पहुंचता है। तो यहाँ पर फैक्ट्री पहुंचकर वह फैक्ट्री मालिक से जो है यहाँ पर इजाजत लेता है कि वह बैंक जाना चाहता है। तभी फैक्ट्री मालिक पहले उसे पूछता है कि क्या इतना जरूरी है, अभी जाना है क्या करके। तभी वो कहता है कि हाँ, मतलब जो असल बात है, वो कहता है कि हाँ मेरा बेटा जो है गांव में सख्त बीमार है, उसके इलाज के लिए पैसे भिजवाने हैं गांव को करके। तभी यहाँ पर फैक्ट्री मालिक जो है वह कहता है कि ठीक है तुम अभी जाओ, और क्या तुम भी गांव जाने वाले, वाले हो क्या करके यहाँ पर पूछता है। तभी वो कहता है कि नहीं मैं तो गांव नहीं जाऊंगा करके। तभी वो कहता है कि अभी फिर पैसे कैसे भिजवाओगे, कोई जा रहा है क्या करके। तभी वो कहता है कि पैसे को मैं जो है यहाँ पर मनी ऑर्डर कर दूंगा करके। ठीक है, फिर तुम सीधा बैंक जाकर वहां से पैसे निकाल कर जो है यहाँ पर पोस्ट ऑफिस जाना, वहां से जो है पैसे भिजवा कर ही तुम फैक्ट्री आना करके यहाँ पर कहता है। फिर रामलाल जो है यहाँ पर फैक्ट्री मालिक से इजाजत लेकर अभी बैंक जो है जाता है। वहां पर भी जाते समय भी वह सिर्फ अपने बच्चे के बारे में, अपने बेटे के बारे में ही यहाँ पर सोच रहा है। देखिए, एक तरफ रामलाल का मन करता है कि वह भी अपने बेटे के पास चले जाए, मगर वह कैसे भी अपने आप को संभालता है कि अगर वह भी चले जाएगा तो उतने दिनों का भी जो पैसा है वह पगार जो है उसे नहीं मिलेगा करके। तो इस समय में तो उनको पैसों की सख्त जरूरत है, इसीलिए तो पत्नी भी कहती है कि मैं यहाँ पर सब संभाल लूंगी करके। तो अभी वह बैंक जाता है और यहाँ पर पैसे निकालने के फॉर्म भरवा कर जब उसके सामने, कैश बाबू के सामने उस फॉर्म को रखता है, तो यहाँ पर पहले तो कैश बाबू जो है यहाँ पर रामलाल को देखता है, फिर उसके बाद क्या है करके पूछता है। जब वह कहता है कि पैसे निकलवाने हैं साहब करके, तभी वह कहता है कि अभी नहीं, आज तो पैसे नहीं निकलेंगे, तुम शनिवार को आना करके यहाँ पर कह देता है। वह रिक्वेस्ट करता है, नहीं शनिवार तो बहुत दूर है, मुझे पैसों की सख्त जरूरत है करके। तब भी यहाँ पर जो है कैश बाबू नहीं मानता है। तो उसे जब उसे जोर से कहता है तो वह वहां से वापस जो है फैक्ट्री चला जाता है। फैक्ट्री जाने के बाद फैक्ट्री मालिक यहाँ पर उसे पूछता है कि इतनी जल्दी वापस आ गए क्या, तुम पोस्ट ऑफिस नहीं गए क्या करके। तभी वह कहता है कि नहीं साहब, पैसे जो है यहाँ पर नहीं मिले, इसीलिए मैं पोस्ट ऑफिस नहीं गया करके। फैक्ट्री मालिक यहाँ पर क्या पूछता है, पैसे क्यों नहीं मिले, क्या खाते में पैसे नहीं थे क्या करके। तभी रामलाल कहता है कि पैसे तो थे साहब, पैसे तो थे, मगर पता नहीं क्यों कैश बाबू ने मना कर दिया पैसा देने से और कह दिया कि तुम शनिवार को आना करके। ये बात सुनकर यहाँ पर फैक्ट्री मालिक जो रहता है उसे आश्चर्य होता है, क्यों ऐसा कहा, तुम्हारे खाते में से पैसे निकाल कर देने के लिए उन लोगों को क्या है और शनिवार तक उसका इंतजार क्यों करना है। तो फैक्ट्री मालिक तुरंत जो है रामलाल को लेकर अपनी गाड़ी में ही बिठाकर वहां बैंक जो है पहुंच जाता है और बैंक पहुंचने पर कैश बाबू से पूछता है कि आपने ऐसा क्यों कहा करके। तभी वह कहता है कि हाँ, ये जो है ऐसा नियम है, इन लोगों को जो है यहाँ पर पैसे जो है सिर्फ शनिवार के दिन ही यहाँ पर निकाल सकते हैं ये लोग करके, ऐसा नियम है करके। तभी यहाँ पर वह कहता है कि अरे किसने बनाया ऐसा नियम, अभी इसको पैसों की सख्त जरूरत है करके जब वह पूछने लगता है क्या ऐसे जो नियम है बाकी और लोगों के लिए भी है क्या करके, तभी वो कहता है कि नहीं, किसी और को भी ऐसा नियम नहीं है, सिर्फ ये लोग मजदूर है ना, इसीलिए इस तरह का नियम जो है इन लोगों के लिए बनाया है करके। तभी फैक्ट्री मालिक कहता है ये तो सख्त भेदभाव है करके। तभी वहां कैश बाबू जो है, जो कैश काउंटर में बैठा रहता है क्लर्क, वह कहता है कि अभी मैं तो और ज्यादा कुछ नहीं कह सकता, मैं भी मजबूर हूँ। तभी यहाँ पर वह जो है, जो शाखा प्रबंधक, देखिए शाखा प्रबंधक का अर्थ पर क्या है, जो ब्रांच मैनेजर रहता है वहां चले जाते हैं। फैक्ट्री मालिक और रामलाल जो है वहां पर चले जाते हैं और वहां पर भी पूछने पर यही कहता है कि ये जो मजदूर है इन लोगों के लिए ऐसा ही नियम है करके। तो यहाँ पर वो बोलता है ऐसा क्या लिखित रूप में कोई यहाँ पर नियम है क्या, बताओ दिखाओ कहाँ पर है करके पूछता है फैक्ट्री मालिक। तभी वो कहता है कि नहीं, लिखित रूप में तो नहीं, मौखिक रूप में जो है यहाँ पर बताया गया है। ये जो लोग हैं, मजदूर लोग हैं, इनके कपड़े गंदे रहते हैं और ये तेल से सने रहते हैं, तो इसीलिए जो है इनके कारण से हमारे और कस्टमर्स जो रहते हैं उनको कोई तकलीफ ना हो, इसीलिए हमने ऐसा नियम बनाया है ताकि इनका भी काम चल जाए और हमारे जो बिजनेस है उसको भी कोई नुकसान ना पहुंचे करके। ये बात सुनकर फैक्ट्री मालिक को बहुत ही जो है गुस्सा यहाँ पर आती है, ये तो सख्त भेदभाव है, अभी इसका बेटा यहाँ पर सख्त बीमार है, अगर शनिवार तक उसका बेटा मर गया तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। तभी ये बात सुनकर यहाँ पर जो शाखा प्रबंधक है वो कहता है कि अगर आपको उसकी इतनी ही चिंता है, आपको उसकी इतनी ही चिंता है तो आप अपने खाते में से पैसे निकाल कर दे दो ना, वैसे तो आप लोगों के लिए तो कोई नियम नहीं है, आप कभी भी पैसे जो है यहाँ पर निकाल सकते हो करके। देखिए शनिवार के दिन छोड़कर बाकी सभी दिन जो है उन लोगों के लिए यहाँ पर प्रवेश जो है वह निषिद्ध है, वह नहीं जा सकते बैंक के अंदर। तो एक राष्ट्रीयकृत बैंक में इस तरह का जो भेदभाव है उसे देखकर फैक्ट्री मालिक तो पढ़ा लिखा था, तो इसीलिए वो कहता है कि ठीक है, मैं तो उसकी मदद जरूर करूंगा, मैं आपको भी नहीं छोड़ूंगा।
मैं रिजर्व बैंक और उसके साथ साथ मीडिया में भी जो है यहाँ पर आपकी शिकायत करूंगा, फिर बढ़ाएगा अपना बिजनेस करके गुस्से में कहकर वह चला जाता है और वह अपने खाते में से पैसे निकाल कर जो है पर रामलाल को देता है। तो ये जो है इस कहानी का सार है। देखिए यहाँ पर हम देख सकते हैं रामलाल की जो दुर्दशा, पहले तो यहाँ पर क्या देख सकते हैं, वह अपने बेटे को जो है देखने के लिए जाना चाहता है, मगर फिर भी वह मजबूर है, नहीं जा सकता है। अपने बेटे के इसी मुश्किल समय में वह अपने बेटे के साथ रहना चाहता है, फिर भी वह नहीं जा सकता है। फिर उसके बाद बैंक जाता है, वहां पर भी जो है उसका अपमान होता है, उसके साथ साथ उसे पैसे नहीं मिलते हैं। सिर्फ वो एक मजदूर है इसलिए जो है उसके साथ इतना भेदभाव जो है हो रहा है। अगर वो फैक्ट्री मालिक उसका, उसकी जो सहायता है वह नहीं करता तो क्या होता। तो ये सभी जो है यहाँ पर हम इस पाठ में देख सकते हैं। तो देखिए वही अगर हम इसका जो अधिगम परिणाम जो है, मतलब इस पाठ से क्या संदेश जो है हमें मिलती है, अगर वो देखेंगे तो देखिए मजदूरों के साथ किए जा रहे भेदभाव को बेनकाब किया है लेखक ने यहाँ पर। मजदूरों के साथ जो भेदभाव होता है, भेदभाव का व्यवहार उनके साथ किया जाता है, बेनकाब जो है यहाँ पर किया है। तो किस तरह एक राष्ट्रीयकृत बैंक में ही अगर उतना भेदभाव जो है मजदूरों के साथ होता है, तो ऐसे में तो समाज में उनके साथ कितना भेदभाव यहाँ पर हो सकता है और उनकी दुर्दशा क्या है, ये जो है हम इस पाठ में देख सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पर समानता का जो संदेश यहाँ पर हमें मिलता है, समाज में और हमारे देश में समानता को जो है बरकरार रखने की आवश्यकता है और समानता जो है वह जरूरी है। अभी भी पूर्ण रूप से समानता जो है वह नहीं आई है, ये जो है एक संदेश यहाँ पर हमें मिलती है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर माँ मुझे भी स्कूल जाना है। देखिए माँ मुझे भी स्कूल जाना है, यह भी एक कहानी है। तो इसके लेखक है सुरेश मुले, डॉक्टर सुरेश मुले जी जो है वह इसके लेखक है। देखिए इसमें उन्होंने क्या किया है, संकल्पबद्ध कुंजरन की बेटी लक्ष्मी के संघर्षमय जीवन का चित्र खींचा है। प्रस्तुत कहानी में सुरेश मुले जी ने एक संकल्पबद्ध कुंजरन जो है, कुंजरन का अर्थ यहाँ पर क्या है, सब्जी या फिर फल बेचने वाली। तो ऐसे जो कुंजरन है वह बहुत ही अपने जीवन में संघर्ष करके अपनी बेटी जो है उसे यहाँ पर पढ़ाती है। तो ऐसे जो कुंजरन है बहुत ही मुश्किल से जो है यहाँ पर अपनी बेटी को जो है वह पढ़ाती है। और उसकी जो बेटी है जिसका नाम लक्ष्मी है, वह भी जो है यहाँ पर अपने जीवन में बहुत ही संघर्ष करके जो है वह एक मुकाम जो है हासिल करती है। वही जो है हम इस कहानी में देख सकते हैं। तो इसके जो प्रमुख पात्र जो है वह है लक्ष्मी। देखिए जो लक्ष्मी है वही इस कहानी के प्रमुख पात्र है। उसके बाद जो है यहाँ पर मंजव्वा, देखिए यहाँ पर जो मंजव्वा है यही लक्ष्मी की माँ है। और उसके बाद और एक प्रमुख पात्र हम क्या देख सकते हैं पर गोपाल नंबूदरी। देखिए जो गोपाल लंबोदरी है यह हेडमास्टर है। लक्ष्मी जिस स्कूल में पढ़ती है ना वहां की वह हेडमास्टर है, विक्टोरिया स्कूल की हेडमास्टर है। फिर उसके बाद वेंकटेश और उसके साथ साथ अशोक। अशोक यहाँ पर क्लर्क है और वेंकटेश उस स्कूल के चपरासी। तो उसके साथ साथ पति करके दिया है। देखिए पति मतलब मंजव्वा का पति और लक्ष्मी के पिता, पति करके यहाँ पर प्रयोग किया गया है। कहानी में यहाँ पर उसका कोई भी नाम जो है पर नहीं दिया गया है, तो इसीलिए मंजव्वा का पति और लक्ष्मी के पिता जो है, इतने जो एक पात्र है हम इस कहानी में देख सकते हैं। देखिए जो मंजव्वा है वह सब्जी बेचने वाली है और जो पति है मंजव्वा का वह तो पियक्कड़ है। बहुत ही मुश्किल से जो है मंजव्वा यहाँ पर सब्जी बेचकर मेहनत करके जो है अपनी बेटी को पढ़ाती है। देखिए जो कहानी है, जो पाठ है, उसका प्रारंभ कुछ इस तरह होता है कि मंच जो है एक स्कूल है, स्कूल में मंच पर जो है यहाँ पर स्कूल के जो मुख्य पद है मतलब जो हेडमास्टर है वहां बैठे हैं और वहां पर एक पुलिस अधिकारी है, वह जो है अभी भाषण देते हैं। वो कहती है कि यहाँ पर जो पुलिस अधिकारी है वह भाषण देते हुए कहती है कि आप सभी लोग बहुत ही भाग्यशाली हो कि आपको जो है इस स्कूल में पढ़ने का जो अवसर है वह मिला। यह जो है पुण्य भूमि है, यहाँ पर रंक भी जो है राजा बन सकता है, इसका पूरा जो मौका है आप उठाइए। जिस तरह यहाँ के जो गुरुजन कहते हैं उस तरह उनकी जो बात है वह मानिए। यहाँ पर जो है पढ़कर गरीब भी अमीर बन सकता है, रंक भी राजा बन सकता है। तो ये जो सुअवकाश है अभी आपको मिला है। तो इस तरह जो है यहाँ पर अपने स्कूल के बारे में वह पुलिस अधिकारी जो है वह कहती है। तो वहाँ जो है अपने पूरे स्कूल की जो आवरण है वहाँ तालियों से गूंज उठती है। तब जाकर हेडमास्टर जो है कुछ चौंक जाते हैं, मानो वह अब तक जो है कोई सपना जो है देख रहे थे या फिर यादों के पन्नों को जो है वह पलट रहे थे, तो उससे बाहर जो है वह हकीकत में आते हैं और वह भी तालियां जो है बजाने लगते हैं। तो पाठ आगे से जो है वो किस अतीत के पन्नों को पलट रहे थे वहां से शुरू होती है। तो वो जो पुलिस अधिकारी कौन है यहाँ पर लक्ष्मी है, जो हमारी कहानी के जो प्रमुख पात्र है लक्ष्मी वही है। अभी वह पुलिस अधिकारी बन गई है। तो किस तरह जो है यहाँ पर मंजव्वा यहाँ पर लक्ष्मी को विक्टोरिया हाई स्कूल लेकर आती है, उसकी दाखिला करवाती है और वहां किस तरह पढ़ती है, ये सभी जो है इसके आगे से जो है यहाँ पर बताते जाते हैं कि एक दिन विक्टोरिया हाई स्कूल के सामने मंजव्वा जो है अपनी बेटी को लेकर आती है। उसे अभी विक्टोरिया हाई स्कूल में जो है दाखिला दिलाने के लिए वह कोशिश करती है, मगर वहाँ की जो फीस है वह तो बहुत ही ज्यादा थी। मंजव्वा है वह हेडमास्टर के सामने मतलब जो गोपाल नंबूदरी है उनके सामने यहाँ पर गिड़गिड़ाती है। वह कहती है कि मेरा पति तो पियक्कड़ है, वो तो एक रुपया नहीं देता है। अभी मैं भी कुंजडन हूँ, कृपा कीजिए साहब, अभी मेरी बेटी भी अगर यहाँ पर स्कूल में दाखिला अगर उसको मिल जाएगा, वो कुछ पढ़ लेगी तो वह तो क्या है छाव में कहीं पर बैठकर अपनी काम करके जो है जीवन जो है बिता पाएगी। वह मेरी तरह कुंजरन ना बने, मेरी बेटी भी यहाँ पर मेरी तरह कुंजरन ना बने, तो इसीलिए आप दाखिला दे दीजिए साहब करके वह कहती है। तभी जो गोपाल लंबूदरी जो है वह जो है अशोक को बुलाते हैं क्लर्क को, फिर सरकारी फीस जो है वह कितना है ये जानने की कोशिश करते हैं डोनेशन सभी निकाल कर। फिर देखिए यहाँ पर अशोक क्लर्क सभी देखकर ये कहता है कि अभी तो कम से कम जो है यहाँ पर इसको ग्यारह सौ रुपए तो जो है फीस भरनी है करके। तो यहाँ पर गोपाल लंबूदरी जो है वह मंजवा से कहते हैं आपको तो कम से कम ग्यारह सौ रुपए तो फीस जो है यहाँ पर भरनी है करके। तो मंजवा के पास तो सिर्फ चार सौ रुपए थे। तो यहाँ पर वो कुछ समय अवकाश जो है यहाँ पर देते हैं। ठीक है भाई, अभी वो एक डेट लिख कर देते हैं एक पर्ची में, तुम इस दिनांक पर आकर जो है अपनी बेटी की इतना फीस जो है भरकर अपनी बेटी की दाखिला जो है करवा लो करके। तो मंजवा तो यहाँ पर सात सौ रुपए जो है बैच में, दस के बैच में लेकर आती, मतलब टेन परसेंट के इंटरेस्ट में वहाँ सात सौ रुपए जो है यहाँ पर लेकर आती है। और रात में भगवान के सामने रखकर जो है यहाँ पर प्रार्थना करती है अपनी बेटी के उज्जवल भविष्य के लिए। और कुछ समय बाद जो है यहाँ पर रात में जब उसका पति जो है आता है अपने दोस्तों के साथ, बहुत ही पिया हुआ होता है, वो अपनी पत्नी से कहता है कि अभी खाना परोसो सबको करके। तब जाकर यहाँ पर जो मंजवा है उसे ये संशय जो है आता है कि इसके पास पीने के लिए पैसे कहाँ से आए। तो वो भगवान के पास जो पैसे उसने रखा था वो जाकर देखती है तो वहां पर नहीं था। तभी उसे समझ में आ जाता है और उसे गुस्सा भी आता है और वो कहती है कि अभी वो तो जो पैसे है वह बेटी की फीस के लिए रखा था, तुमने तो क्या है उसे भी लेकर यहाँ पर बर्बाद कर दिया, अभी बेटी की दाखिला कैसे करवाऊं मैं, तू तो एक रुपया नहीं देता और यहाँ पर खाने के लिए हम लोगों को ही घर में ठीक से खाना नहीं है और तू अपने दोस्तों को भी, वो कहती है कि तू इन कुत्तों को भी अपने साथ लेकर आते हो। तभी देखिए ये आवाज सुनते ही वह सभी जो दोस्त है वह भाग जाते हैं। तो पति को गुस्सा आता है और वह क्या करता है, अभी तूने खाना नहीं दिया ना मेरे दोस्तों को, अभी तू भी मत खा करके जो चावल वहां पकता रहता है उसे वह पूरा गिरा कर नीचे जमीन पर गिरा कर उसे बर्बाद जो है कर देता है। उस रात को कोई भी यहाँ पर खाना नहीं खाते हैं, उस रात को कोई भी यहाँ पर खाना जो है वहां नहीं खाते हैं। देखिए यहाँ पर मंजवा को अपनी बेटी की चिंता है और मंजवा के घर की माहौल देखिए किस तरह है। तो इस माहौल में किस तरह यहाँ पर लक्ष्मी ने कितना मेहनत किया होगा और मंजवा ने कितना मेहनत किया होगा उसको पढ़ाने के लिए, और लक्ष्मी भी कितनी मेहनत करके पढ़कर जो है वह क्या एक पुलिस अधिकारी जो है वह आगे जाकर बनती है। तो बाद में फिर से यहाँ पर मंजवा हिम्मत नहीं हारती है, फिर सुबह उठती है, उसी साहूकार के पास जाती है, फिर से दस के बैच में सात सौ रुपए लेकर आती है और अपनी बेटी की दाखिला जो है विक्टोरिया हाई स्कूल में करवाती है। अभी लक्ष्मी जो है रोज जो है पर स्कूल जाने लगी, उसके पास यूनिफॉर्म नहीं था।
तो ऐसे में जो गोपाल नंबूदरी जो है वही जो है उसे दो जोड़े यूनिफॉर्म जो है, पोशाक जो है वह दिलाते हैं। फिर तो क्या था पर लक्ष्मी अपना पूरा मन जो है पढ़ाई में उसने लगाया। वो पढ़ाई के साथ साथ बाकी खेलकूद प्रतियोगिता सभी में वह भाग लेती थी और सब में वह अव्वल आती थी। उसके बाद जब वह हाई स्कूल में जाती है तब भी जो है यहाँ पर उसे स्कूल से ही, गवर्नमेंट से ही जो है एक साइकिल जो है मिलता है। तो वह क्या करती है, जल्दी सुबह ही उठकर साइकिल में न्यूज़पेपर भी डालती है। न्यूज़पेपर डालकर उससे जो पैसे वहां आते थे उसमें से तो जो है कुछ पैसों को वह अपने पढ़ाई में खर्च करती थी और कुछ पैसों को जो है अपने माँ के नाम जो है वह खाते में जो है सेविंग्स अकाउंट जो है ओपन करके उसमें वह पैसे जो है रखती थी। तो इस तरह जो है वह काम भी करती थी और पढ़ाई भी करती थी। देखिए वो हाई स्कूल से ही यहाँ पर पेपर डालने का काम करते हुए अपनी पढ़ाई का खर्चा जो है वह खुद उठाने लगी। तो इस तरह जो है यहाँ पर मेहनत करके वह एक पुलिस अधिकारी बनती है। फिर बाद में वही विक्टोरिया स्कूल जब जाती है, अपने हेडमास्टर को देखती है, पहले तो वह पहचान नहीं पाते हैं सर उसको, तो यही उसे देखती है, फिर वह डर जाते पुलिस जो है हमारे स्कूल क्यों आए करके। फिर जब उन्हें ये बात पता चलती कि वो जो है लक्ष्मी है करके, देखिए वो लक्ष्मी जो है उनके पाँव जो है पर पड़ती है, ये महानुभाव आप ही के कारण तो मैं आज पुलिस अधिकारी जो है बन पाई करके, तो वो उसको जो है आशीर्वाद देते हैं। देखिए इसीलिए लक्ष्मी ने भाषण में, कहानी के प्रारंभ में भाषण में जो है उस स्कूल को पुण्य भूमि कहा था। वो कहती है कि यहाँ पर किसी भी तरह की भेदभाव जो है वह नहीं होता है। इसीलिए उसने कहा था कि रंक भी जो है यहाँ पर राजा बन सकता है, गरीब अमीर बन सकता है। देखिए ये शिक्षा का महत्व है किस तरह यहाँ पर देखिए, एक तो अगर मंजवा जो है एक बार में हार मानकर अगर वह चुप हो जाती तो भी शायद लक्ष्मी जो है आज एक पुलिस अधिकारी नहीं बन पाती। वह जिद में अड़ी रही कि मेरी बेटी को पढ़ाना ही है, और गोपाल सर की सहायता से सभी कारण से जो है पर और उसके साथ साथ लक्ष्मी की मेहनत से भी, इन सभी कारणों से लक्ष्मी आज एक पुलिस अधिकारी जो है बनी है। तो यहाँ जो है यहाँ पर आपका पाठ पूर्ण होता है। देखिए अभी हम इसका जो अधिगम परिणाम है वह देखेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पर जो है क्या संदेश पाठकों को मिलता है। देखिए पहला तो आगामी पीढ़ी के लिए शिक्षा का महत्व जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं। आगामी पीढ़ी के लिए, आने वाली जो पीढ़ी है उनको ये इस पाठ से पता चलता है कि शिक्षा का महत्व क्या है। अगर लक्ष्मी पढ़ी लिखी ना होती तो शायद अपनी माँ की तरह वह भी सड़क पर बैठकर जो है पर सब्जी बेचती थी, सब्जी बेच रही होती। तो शिक्षा का महत्व जो है हमें यहाँ पर पाठ में पता चलता है। और एक जो है माँ का महत्व, देखिए जो मंजवा जैसी माँ है यहाँ पर बहुत सारे जोखिम उठाकर, देखिए दो दो बार वह कर्जा लेती है। पहले बार जब पति उसे पीने में जो है पूरा पैसा बर्बाद कर देता है, फिर भी वहां हार नहीं मानती, फिर से सुबह वहां पैसे जो है दस के बैच में वो भी क्या है कर्ज में ले आती है। तो ऐसे जो माँ है जो अपनी बेटियों के उज्जवल भविष्य के लिए वह खुद अपने जीवन में संघर्ष करते हैं, उनका जो महत्व है यहाँ पर पता चलता है। और उसके साथ साथ गुरु का महत्व, देखिए गोपाल नंबूदरी जैसे जो हेडमास्टर है और जो गुरु लोग जो रहते हैं, गुरुजन जो यहाँ पर छात्रों को जो है ज्ञानार्जन कराते हैं। अगर गोपाल लंबोदरी सर जो है यहाँ पर लक्ष्मी पर या फिर मंजवा पर दया दिखाकर फीस कम ना करते और उसे दाखिला ना देते तो शायद ही लक्ष्मी आज जब पुलिस अधिकारी ना बन पाती। तो गुरु के कारण, माँ के कारण, उसके साथ साथ खुद का भी जो मेहनत है वो जो उसने किया था, खुद का भी जो है संघर्ष जो है जीवन में उसने जो किया था, उस सब के कारण जो है आज वह एक पुलिस अधिकारी बनी, एक मुकाम, एक मंजिल जो है उसने हासिल किया। तो इन सब का जो महत्व है, गुरु का महत्व, एक अच्छे गुरु, अच्छी माँ और ज्ञान का महत्व, शिक्षा का महत्व जो है इस पाठ से हमें पता चलती है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर सबके दद्दा, तीसरा पार्ट देखिए आप लोगों के लिए यहाँ पर जो नेक्स्ट पार्ट है वह है सबके दद्दा, जिसके लेखक है विष्णु प्रभाकर जी। देखिए विष्णु प्रभाकर जी ने इसमें मैथिली शरण गुप्त जी से संबंधित स्मृतियों को लिपिबद्ध किया है। क्या किया है उन्होंने? मैथिली शरण जी से संबंधित स्मृतियों को जो है लिपिबद्ध किया है। तो इसमें यहाँ पर एक तो हम मैथिली शरण गुप्त जी को देख सकते हैं, फिर उसके बाद सियाराम शरण गुप्त जी और उसके साथ साथ लेखक और यशपाल जी। देखिए यहाँ पर यशपाल जी भी जो है Hindi आधुनिक साहित्य के एक प्रमुख लेखक है यशपाल जी। तो यशपाल जी लेखक, मैथिली शरण गुप्त, सियाराम शरण गुप्त, उसके साथ साथ चारुशीला शरण गुप्त को भी यहाँ पर वहाँ याद करते हैं। तो यह सभी जो Hindi साहित्य के प्रमुख साहित्यकारों को जो है इसमें इस पार्ट में हम देख सकते हैं, उनके बारे में जान सकते हैं। स्पेशली किसके बारे में? मैथिली शरण गुप्त जी के बारे में। यह एक जीवनी है, उनके जीवन से संबंधित स्मृतियों को जो है वह लिपिबद्ध करते हैं। देखिए यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त जी से संबंधित जो स्मृतियां हैं, यादें हैं, उसको यहाँ पर वह लिपिबद्ध करते जाते हैं। तो मैथिली शरण गुप्त जी के बारे में एक वहाँ कहते जाते हैं, उनके व्यक्तित्व के बारे में कहते जाते हैं और उसके साथ साथ लेखक विष्णु प्रभाकर जी और उसके साथ यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त जी के बीच में जो एक संबंध था, एक आत्मीयता जो थी, उसको यहाँ पर वह लिखते जाते हैं।
देखिए, वो पहले तो ये कहते हैं कि पाठ के प्रारंभ में कि जब लेखक जो है यहाँ पर तीसरी कक्षा में पढ़ रहे थे तभी जो है वह मैथिली शरण गुप्त जी की रचनाओं को पढ़ते थे। तो ग्रामीण छात्र जो थे, गांव के जो बच्चे थे, उनको जो है वह उनकी जो रचनाएं बहुत ही आकृष्ट करते थे। फिर उसके बाद जो है वह उनकी रचनाओं को पढ़ते आ रहे थे। तब तो वो बचपन में तो वो ये सोच भी नहीं सकते थे कि जिसकी कृतियां जो है वह अभी पढ़ रहे हो, आगे जाकर उनसे क्या है इतनी आत्मीयता बढ़ जाएगी करके। देखिए, लेखक यहाँ पर कहते हैं उनकी जो पहली मुलाकात है वह काशी में जो है एक हिंदी साहित्य सम्मेलन में हुआ करके। मगर पहला जो मुलाकात है उनका सिर्फ यहाँ पर प्रणाम तक ही सीमित रहा। देखिए, जो यशपाल जी जो है वह भी उनके साथ थे उस समय, उस हिंदी साहित्य सम्मेलन में जो है काशी में जो एक हिंदी साहित्य सम्मेलन था, तो वहां पर उनका मुलाकात होता है। और उसके बाद उस समय जो यहाँ पर कहते हैं कि यशपाल जी भी उनके साथ थे। तो वही कहते हैं कि अभी जो है अभी यहाँ पर दद्दा जो है वह आ रहे हैं। दद्दा मतलब मैथिली शरण गुप्त जी को सभी लोग प्रेम से यहाँ पर दद्दा करके पुकारते थे। तो वहां आ गए करके कहते अभी ये भी कहते कि अभी ये तो दाढ़ी मूछ रखते थे, अभी साफ करा दी है करके। तो सभी उस सम्मेलन में उस दिन पूरी यही बात जो है हो रही थी कि अभी इन्होंने दाढ़ी मूछ जो है वह साफ करा दी है करके। देखिए, पूरे समावेश में सिर्फ उनके बारे में इतना अगर बातचीत हो रही तो उनका महत्व क्या है यहाँ पर हम जान सकते हैं। देखिए, राष्ट्र कवि की उनको जो मैथिली शरण गुप्त जी को जो है राष्ट्र कवि की उपाधि जो है यहाँ पर गांधी जी ने दिया था। और उनकी जन्म दिवस को, मैथिली शरण गुप्त जी की जो जन्म दिवस है उसे कवि दिवस के रूप में यहाँ पर मनाया जाता है। तो ऐसी महान व्यक्ति के बारे में जो है अभी वह बोलने जा रहे। तो मुझे तो पता ही नहीं था बचपन में तो ऐसे महान व्यक्ति से भी मेरी मुलाकात हो पाएगी, मुलाकात से भी बढ़कर उनसे इतनी आत्मीयता बढ़ पाएगी करके। तो पहले जो मुलाकात है उस अधिवेशन में, सम्मेलन में जो है वह सिर्फ प्रणाम तक ही पर सीमित रहा। बाद में जब वह चिरगांव जाते हैं, मैथिली शरण गुप्त जी के घर जाते हैं, तब जो है उनसे यहाँ पर मुलाकात जो है, भेंट जो है वह बहुत अच्छी से होती है। देखिए, वो कहते हैं जब वह चिरगांव स्टेशन जो है पहुंचते हैं, रेलवे स्टेशन, तब रात के दो बज रहे थे। तो वहां पूरे रात जो है वहीं पर रुककर सुबह जो है मैथिली शरण गुप्त जी के घर जाते हैं। तो वहां पर पहले जाकर देखे वो सियाराम शरण गुप्त जी का नाम लेते हैं, क्योंकि तब तक जो है सियाराम शरण गुप्त जी से एक स्नेह जो है हो चुका था, इसीलिए। तो उसके बाद सियाराम शरण गुप्त जी से मिलकर फिर वहां जो मैथिली शरण गुप्त जी है उनसे मिलते हैं। तो वहां पर बहुत ही आत्मीयता जो है वह दिखाते हैं मैथिली शरण गुप्त जी। वो कहते हैं कि जो महान साहित्यकार होते हैं, कहा जाता है कि वो थोड़े से अस्वाभाविक होते हैं, मगर मैंने तो मैथिली शरण गुप्त जी को जो है वहाँ पर सामान्य व्यक्ति की भांति पाया। किस तरह गांव में सामान्य लोग रहते हैं उसी तरह वह भी घर में रहते थे और सबसे बहुत अच्छे से जो है वह बातें करते थे। वही जाकर वो देखते हैं कि उनमें शिशु सुलभ चपलता थी और वैष्णव जनोचित जो विनम्रता है उनमें थी और वह खुलकर जो है यहाँ पर हंसते थे और उसके साथ साथ सबको जो है आत्मीय भाव से जो है वह देखते थे और नारी का स्नेह जो है उनमें था। तो यह सभी क्या अपने आप में, तो ये सभी जो गुण है वह उनमें थे करके कहते हैं। देखिए वो सबसे जो है पर हंसकर बातें करते थे, आत्मीय भाव से उनके साथ पेश आते थे, फिर खुलकर हंसते थे और उसके बाद जो है उनमें शिशु सुलभ चपलता भी थी। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि कब जो है यहाँ पर साहित्यिक तीर्थ के रूप में, साहित्यिक तीर्थ क्षेत्र के रूप में इनका घर जो है देखा जाएगा, तो ऐसा भी वहां कहते हैं। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि उनमें विनम्रता थी, वो सबसे अच्छे से यहाँ पर आत्मीय भाव से पेश आते थे, मगर समय आने पर अगर उनको ऐसा लगा कि उनका अपमान हो रहा है तो वह वैसे ही गुस्सा भी होते थे। देखिए यहाँ पर वो कहते हैं कि लेखक ने मैथिली शरण गुप्त जी को गुस्सा होते हुए भी देखा है। तो आकाशवाणी का एक उदाहरण यहाँ पर देते हैं कि जब वह आकाशवाणी जाते हैं तो वो अपने आप को जो है यहाँ पर अपमानित होते हुए महसूस करते हैं। उससे भी ज्यादा जिसके प्रतिनिधि के रूप पर वहां गए हैं उसका अपमान यहाँ पर हो रहा है, ये महसूस होते ही वहां से निकल आए थे। फिर बहुत रिक्वेस्ट करने पर वहां वापस गए करके। तो ऐसे ही एक दो उदाहरण जो है यहाँ पर वहां देते हैं। फिर उसके बाद लेखक और उनके बीच में जो संबंध था, आत्मीय संबंध था, उसके बारे में वो कहते हैं कि वो तो बार बार यहाँ पर यही कहते थे कि अभी तुम मुझसे मिलने आना करके, और फोन पर भी जो है वह बार बार जो है उन्हें पुकारते थे, अपने घर ही जो है वहां आने के लिए कहते थे। देखिए जो मैथिली शरण गुप्त जी जो है वह अपने आलोचकों के प्रति भी जो है कभी भी यहाँ पर क्रोधित जो है वह नहीं होते थे। तो इसके संदर्भ में भी यहाँ पर एक उदाहरण यहाँ पर कहते हैं कि एक बार वो कहते हैं कि आपकी भाषा की बड़ी यहाँ पर चर्चा जो है हो रही है करके, तभी वो कहते हैं कि हाँ मुझे भी पता है, मुझे भी ये महसूस होता है कि मैं भाषा की तरफ यहाँ पर ज्यादातर ध्यान नहीं दे पाऊंगा। देखिए कितनी सहज रूप से वह उस बात को जो है स्वीकारते हैं। तो ऐसी बात सुनकर यहाँ पर लेखक को भी हैरानी जो है होती है। इतने एक महान साहित्यकार कितनी सरलता से यहाँ पर अपनी कमी को जो है वह अपने प्रति हो रहे हैं आलोचनों को जो है वह स्वीकार जो है करते हैं। देखिए जो मैथिली शरण गुप्त जी है वो ज्यादातर यहाँ पर व्यस्त ही रहते थे। जो नए नए साहित्यकार है उनके पास आकर यहाँ पर अपनी रचनाओं को पढ़कर, खुद पढ़कर जो है उन्हें सुनाते थे और मैथिली शरण गुप्त जी जो है उन्हें प्रोत्साहन जो है देते थे। वैसे ही प्रोत्साहन उन्होंने जो लेखक विष्णु प्रभाकर जी जो है उनको दिया है। तो यहाँ पर वह बार बार आग्रह करते थे कि लेखक से कि आप हमारे घर भी कभी आइए करके, और जाने पर फिर कहते थे कि अभी वह बार बार जो है घर आने का आग्रह जो है करते थे। तो इस बात को वह याद करते हैं और वो आखिरी जो बात है उनको भी यहाँ पर याद करते हैं कि जब आखिरी बार यहाँ पर दद्दा ने मुझे फोन किया था तो फोन में जो बात हुई थी उसे वह कहते हैं कि उन्होंने कहा था कि अभी मैं तो नहीं आ पाऊंगा, अभी पाओ ने जवाब दे दिया है करके, तुम ही मुझसे मिलने आना करके। देखिए इतने में वो कहते हैं कि तभी लेखक की भी जो वह तबीयत है वह ठीक नहीं था, तो वह उनसे मिल नहीं पाए। तो इसीलिए वो कहते हैं कि अभी क्या है उसके कुछ ही दिन बाद जो है उनकी मृत्यु जो है यहाँ पर हो गई। तो इस तरह मैथिली शरण गुप्त जी की जो एक सहृदयता का भावना है और उनमें जो विनम्रता थी, इस सब के बारे में वहाँ कहते जाते हैं। तो ये सभी बातें वहाँ कहते हुए मैथिली शरण गुप्त जी को जो है यहाँ पर याद जो है करते हैं। नेक्स्ट देखिए मैथिली शरण गुप्त जी का जो व्यक्तित्व परिचय है इस पाठ से हमें होती है। मैथिली शरण गुप्त जी जो एक महान साहित्यकार है, जिन्हें राष्ट्र कवि की जो उपाधि यहाँ पर दी गई है और जिनकी जन्म दिवस को जो है यहाँ पर कवि दिवस के रूप में जाना जाता है, उनमें थोड़ी सी भी अहंकार की मात्रा जो है वह नहीं थी, रत्ती भर भी अहंकार जो है उनमें नहीं था, घमंड नहीं था। और उसके साथ साथ वह हमेशा बहुत ही विनम्रता से सबके साथ जो है पेश आते थे। शिशु सुलभ चपलता उनमें थी, नारी का सा स्नेह जो है उनमें था। तो लेखक और उनके बीच में जो संबंध है वह भी जो है हम देखेंगे तो उसमें भी मैथिली शरण गुप्त जी की एक सहृदयता का भाव और उसके साथ साथ उनकी जो व्यक्तित्व है वो हम देख सकते हैं। तो उसके बाद सहृदयता का जो महत्व है क्या है ये हम इस पाठ में जान सकते हैं। देखिए मैथिली शरण गुप्त जी यूं ही साहित्य जगत में दद्दा करके जो है वह नहीं कहला दे। उनमें जो एक सहृदयता की भावना थी, जो विनम्रता थी, उनमें जो मानवता का जो एक गुण था, उसी के कारण जो है यहाँ पर वह सभी से प्यार से जो है दद्दा कहलाते थे। इतने महान साहित्यकार होने के बावजूद भी उनमें घमंड नहीं था। देखिए इसीलिए आखिर में यहाँ पर पाठ के आखिर में लेखक कहते हैं वह एक अच्छे कवि थे, मगर एक अच्छे कवि, एक अच्छे साहित्यकार से भी बढ़कर वह एक अच्छे मनुष्य थे। देखिए यही जो है बहुत ही जरूरी है कि आप जो भी बनिए सबसे जरूरी जो है यहाँ पर पहले एक अच्छा जो मनुष्य है वह आपको बनना है।
जब अपने मानवीयता का गुण आएगा तभी जाकर कोई भी साधना जो है वह आप कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर प्रस्तुत जो MAZDOOR KHATHA पाठ है उसमें से अगर, अगर प्रश्न जो है वह किस तरह दे सकते हैं इसे हम देखेंगे। तो MAZDOOR KHATHA कहानी के आधार पर मजदूरों की दुर्दशा का चित्रण करते हुए उनके प्रति बैंक संबंधी घिनौने व्यवहार पर प्रकाश डाले करके दिया गया है। देखिए इसमें यहाँ पर पूर्व पीठिका करके आपको पहले लिखना है। देखिए 10 अंक के लिए यहाँ पर आपको जब प्रश्न पूछेंगे तो पहले आपको पूर्व पीठिका करके लिखना है। पूर्व पीठिका में यहाँ पर लेखक कौन है ये लिखना है, लेखक और पाठ के बारे में जो है यहाँ पर आपको लिखना है, लेखक के बारे में यहाँ पर आपको लिखना है। फिर इसके बाद मजदूरों की दुर्दशा का चित्रण, आपसे यहाँ पर प्रश्न क्या पूछा गया है, मजदूरों के प्रति जो दुर्दशा का चित्रण है इस पाठ में किया गया उसे आपको लिखना है। देखिए यहाँ पर उसकी दुर्दशा क्या है, पहले तो वह फैक्ट्री में जो है कितना मेहनत करके काम करता है और उसके बाद किस तरह वह अपने बेटे के बीमारी के समय में भी वह उसके साथ रहना चाहता है, फिर भी वह ना रह सकता है, फिर भी वह नहीं रह सकता है, उसकी मजबूरी देखिए यहाँ पर। फिर बैंक में किस तरह जो है उसके साथ घिनौना व्यवहार होता है वो लिखना है। देखिए यहाँ पर दुर्दशा मतलब पहले आपको क्या लिखना है, किस तरह यहाँ पर वह पैसों के इंतजाम करने के लिए जो है यहाँ पर सोचता है। फिर पत्नी के साथ जो बातचीत होती है वो सभी यहाँ पर आपको लिखना है। फिर उसके बाद रामलाल के प्रति बैंक संबंधी घिनौना जो व्यवहार है वह किस तरह बैंक में उसके साथ कैश बाबू और उसके साथ साथ शाखा प्रबंधक मतलब जो ब्रांच मैनेजर है वो सभी जो है उसके लिए यहाँ पर बात करते हैं, वो सभी जो यहाँ पर आपको लिखना है। फिर उसके बाद उपसंहार, फिर उसके बाद उपसंहार करके जो है यहाँ पर आपको लिखना है। तो उपसंहार में आप ये लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पाठ में जो है यहाँ पर मजदूरों के प्रति किए जा रहे भेदभाव को जो है लेखक ने बेनकाब करने का एक सफल प्रयास जो है किया है। तो इसी तरह जो है यहाँ पर आपको लिखना है, तो तभी जाकर आप 10 अंक जो है यहाँ पर प्राप्त कर पाएंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर लक्ष्मी का चरित्र चित्रण कीजिए। तो यहाँ पर आपको पहले तो पूर्व पीठिका, जैसे मैंने कहा कि लेखक के बारे में यहाँ पर लिखना है पूर्व पीठिका में, और उसके बाद लक्ष्मी का चरित्र चित्रण जो है आपको करना है। किस तरह यहाँ पर लक्ष्मी संघर्ष करके अपने जीवन में वह एक पुलिस अधिकारी बनती है। देखिए घर में यहाँ पर पियक्कड़ बाप था, आए दिन वहां यहाँ पर पी कर आकर जो है घर में मारपीट करता था, यहाँ पर झगड़ा जो है वहां करता था। तो उस वातावरण में भी, उस माहौल में भी किस तरह यहाँ पर लक्ष्मी मेहनत करके पढ़ती है और साइकिल में पेपर डालते हुए सभी वहाँ किस तरह मेहनत कर कर वहाँ पढ़ती है, फिर अपनी पढ़ाई के खर्चा जो है वह किस तरह यहाँ पर खुद उठाती है। तो ये सभी जो है यहाँ पर आपको लिखना है, लक्ष्मी का चरित्र चित्रण जो है यहाँ पर आपको करना है। फिर इसके बाद उपसंहार करके लिखना है। देखिए यहाँ पर लक्ष्मी जो है आदर्श प्राय बनती, मतलब एक आदर्श जो है बनती है।
युवा पीढ़ी के लिए या फिर बच्चों के लिए कि कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आए, या पर बच्चों को जो है हमेशा पढ़ते रहना चाहिए और शिक्षा का महत्व जो है यहाँ पर हमें पता चलता है। उसी शिक्षा के कारण तो वह एक पुलिस अधिकारी जो है बन पाई। तो ये सभी आपको लिखना है। नेक्स्ट देखिए, सबके दद्दा पाठ के आधार पर मैथिली शरण गुप्त जी के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालिए। मैथिली शरण गुप्त जी के व्यक्तित्व क्या है ये आपको यहाँ पर लिखना है, वो भी यहाँ पर जो पाठ में जो है उसके आधार पर यहाँ पर आपको लिखते जाना है। तो 10 अंक के लिए पहले पूर्व पीठिका, उसके बाद मैथिली शरण गुप्त जी का जो व्यक्तित्व है, पाठ में किस तरह उनके व्यक्तित्व के बारे में यहाँ पर बताया गया है, उनकी सहृदयता के बारे में, उनकी विनम्रता के बारे में, और उसके साथ साथ उनमें जो शिशु सुलभ चपलता थी उसके बारे में, वो गांव में किस तरह रहते थे, किस तरह सबसे बातें करते थे, उनके विचार सोच विचार सभी किस तरह थे, ये सभी जो पाठ में यहाँ पर लेखक ने बताया वो सभी यहाँ पर आपको लिखना है। देखिए लगभग ज्यादातर पूरे पाठ में जो है उसी के बारे में बताया है, तो पाठ का सार जो है उनके व्यक्तित्व पर केंद्रित जो भी बात है यहाँ पर आपको लिखते जाना है। फिर उसके बाद उपसंहार यहाँ पर आपको लिखना है। देखिए उपसंहार का अर्थ यहाँ पर क्या है, कंक्लूजन। किस तरह आप यहाँ पर पूर्व पीठिका मतलब INTRODUCTION, INTRODUCTION और कंक्लूजन, तो ये जो है यहाँ पर आपको लिखना है। तो इसी मेथड में लिखना है, तभी जाकर आप 10 अंक यहाँ पर प्राप्त कर सकते हो। पूर्व पीठिका और प्रश्न जो है किस संबंध में पूछा गया है, उन्हीं जो अंश है वही जो अंश है उसको लिखते जाना है। फिर उसके बाद कंक्लूजन मतलब उपसंहार जो है, निष्कर्ष जो है यहाँ पर आपको लिखना है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर सप्रसंग व्याख्या कीजिए। एक तो आपको यहाँ पर कैसे पूछेंगे, 10 अंक के प्रश्न पूछेंगे, उसके बाद हो सकता है 5 अंक के लिए चरित्र चित्रण भी पूछे, या फिर 5 अंक के लिए टिप्पण या पर लिखने के लिए पूछा जाए। फिर उसके बाद जो है आपको 5 अंक के लिए सप्रसंग व्याख्या कीजिए करके पूछेंगे। ज्यादातर यहाँ पर सिंगल इन्वर्टेड या फिर डबल इन्वर्टेड कॉमा में जो वाक्य रहते हैं वो पूछा जाता है यहाँ पर, या फिर और भी कोई भी वाक्य जो है यहाँ पर आपको पूछा जा सकता है। इसीलिए आपके पास टेक्स्ट बुक होना बहुत ही जरूरी है, पूरे पाठ को पढ़ना बहुत ही जरूरी है और पाठ को समझना भी, क्योंकि कब कौन क्या बात जो है किससे कहता है ये सभी याद में रखना भी बहुत ही जरूरी है। तो 15 अंक के लिए जो है सप्रसंग व्याख्या, 3 सप्रसंग व्याख्या जो है आपको यहाँ पर प्रश्न पत्रिका में करनी पड़ती है। देखिए यहाँ पर, अरे यह दाढ़ी मूछ रखते थे अब साफ करा दी है। तो आपको संदर्भ स्पष्टीकरण किस तरह करना, पहले प्रसंग, यहाँ पर आपको प्रसंग पूछा। देखिए पीयूसी में से भी आप लोग जानते ही हो किस तरह यहाँ पर ससंदर्भ स्पष्टीकरण पूछते थे, वैसे ही सप्रसंग व्याख्या। तो यहाँ पर सप्रसंग व्याख्या है तो पहले आपको प्रसंग करके लिखना है, तो उसमें पाठ का नाम, लेखक का नाम और किसने किससे कहा, ये सभी जो है यहाँ पर आपको लिखना है। फिर उसके बाद संदर्भ स्पष्टीकरण जो है करनी है, किस संदर्भ में जो है यह बात आती है।
वो जो है पर बताने, फिर उसके बाद विशेषता जो है यहाँ पर आपको लिखना है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, क्या भाई बेटी अच्छा पढ़ रही है, स्कूल में तो अव्वल है। देखिए यहाँ पर भी आपको प्रसंग, पाठ का नाम, लेखक का नाम और किसने किससे कहा करके यहाँ पर आपको लिखना है। फिर उसके बाद संदर्भ स्पष्टीकरण और विशेषता। देखिए उदाहरण के लिए यहाँ पर पाठ का नाम, संदर्भ या फिर प्रसंग करके लिखकर आपको क्या लिखना है, प्रस्तुत वाक्य को डॉक्टर सुरेश मुले जी द्वारा रचित माँ मुझे भी स्कूल जाना है पाठ से लिया गया है। तो यहाँ पर पाठ का नाम भी आ गया, लेखक का नाम भी आ गया और किसने किससे कहा। नेक्स्ट यहाँ पर क्या लिखना है आपको, इस वाक्य को या फिर इस बात को गोपाल लंबूदरी, हेडमास्टर गोपाल लंबूदरी जो है वह मंजवा से पूछते हैं या फिर कहते हैं करके। तो यहाँ पर ये हो गया। फिर इसके बाद ससंदर्भ भाव स्पष्टीकरण, जब गोपाल लंबूदरी यहाँ पर सब्जी खरीदने जाते हैं, जब वह अपनी पत्नी के साथ मार्केट जाते हैं सब्जी खरीदने, तब वह मंजवा को देखते हैं, सब्जी वह बेचती रहती है। तो जब उसके ठेले के पास जाते हैं तो मंजवा को जो देखते हैं तभी वह पूछते हैं कि बेटे की पढ़ाई सभी कैसी चल रही है, स्कूल में तो वह सब में अव्वल है करके। तो इस तरह यहाँ पर स्पष्टीकरण जो है, संदर्भ का स्पष्टीकरण जो है आपको करना है। फिर उसके बाद विशेषता, देखिए यहाँ पर प्रस्तुत संदर्भ में हम देख सकते हैं कि किस तरह जो गोपाल नंबूदरी सर है वहाँ अपने छात्रों के प्रति जो ध्यान है वह रखते हैं। वहां जाकर देखिए वो लक्ष्मी को यहाँ पर लक्ष्मी की पढ़ाई के बारे में पूछते हैं और ये भी जो कहते हैं वह तो सब में अव्वल है। यहीं पर हमें पता चल जाती है कि तब तक लक्ष्मी जो है हर एक खेलकूद में और उसके साथ साथ पढ़ाई में भी वह अव्वल जो है वह आती थी करके, ये जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं। तो इस तरह जो है हम विशेषता में यहाँ पर लिख सकते हैं। एक तो गोपाल लंबोदरी सर अपने बच्चों के प्रति मतलब छात्रों के प्रति कितना ध्यान रखते थे और लक्ष्मी जो है तब तक वह सब में अव्वल जो है आती थी, ये जो है यहाँ पर हम जान सकते हैं प्रस्तुत संदर्भ में करके, क्योंकि वही कहते हैं सब में तो वहाँ अव्वल है, खेलकूद प्रतियोगिता में भी और पढ़ाई में भी वह हमेशा फर्स्ट ही जो है आती थी। तो इस तरह विशेषता जो है यहाँ पर आपको लिखना है। तो ये एक बात आप अच्छे से याद में रखिए, देखिए पंद्रह अंक आसानी से यहाँ पर आप प्राप्त कर सकते हो। पहले तो आपको यहाँ पर टेक्स्ट बुक लेना है, पाठ को अच्छे से पढ़ना है और उसके साथ साथ या फिर आप यूट्यूब में भी जो कॉन्सेप्ट क्लासेस है उसे देखेंगे तो अच्छे से यहाँ पर ध्यान में रखिए, याद में रखिए कब कौन जो है किससे क्या बात करता है, तभी जो है आप यहाँ पर अच्छे से लिख पाएंगे। तो ऐसे ही लिखना है, प्रसंग, उसमें पूरा पाठ का नाम, लेखक का नाम, किसने किससे कहा, ये सभी आना चाहिए, उसके बाद स्पष्टीकरण, उसके बाद विशेषता। तो इस तरह अगर आप लिखेंगे तो अच्छे से अंक प्राप्त जो है यहाँ पर आप कर पाएंगे। धन्यवाद।